चलिए आज स्टार्ट करते हैं एक short brief lecture clause and phrase. देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि what is clause. Clause जो है group of words which has subject and predicate, यानी clause में सबसे पहले सब्जेक्ट का होना बहुत लाजमी है। यानी जिस जुमले में सब्जेक्ट होता है बस उसे हम clause कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास एक एग्जांपल है, I am writing a letter. इस जुमले को अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पे आई जो है हमारे पास आई सब्जेक्ट होता है। तो जिस जुमले में सब्जेक्ट होता है बस उसे हम clause कह सकते हैं। और एम राइटिंग अ लेटर हमारे पास क्या है, phrase होता है, सॉरी प्रेडिकेट होता है। प्रेडिकेट का मतलब जो सब्जेक्ट के बारे में बता रहे हैं, बकाया हिस्सा, बकाया जुमला को प्रेडिकेट हम कह सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें phrase को, phrase हमारे पास जो है, phrase is a word or group of words which has no subject and predicate। यानी phrase एक वर्ड भी हो सकता है या हम कह सकते हैं ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी हो सकता है। लेकिन अहम बात यह है कि there is no subject in the phrase. Subject phrase में सब्जेक्ट नहीं होता है। अगर हम इसी सेंटेंस को देखें, clause को, कि I am writing a letter, यहाँ आई जो कि सब्जेक्ट हैं अगर इसको हम ब्रेक कर दें, अलहदा कर दें, आई एज अ यूनिट लिख दें, यानी जुमले के अलावा अलहदा लिखें, तो उसे हम phrase कह सकते हैं। इसी तरह अगर हम दूसरे यूनिट एम को काट दें, यानी एम को एज अ सेपरेट यूनिट लिख दें, तो एम हमारे पास phrase बन सकता है। और इसी तरह राइटिंग को अगर हम ब्रेक कर दें यहाँ से अलहदा विदाउट सेंटेंस हम लिखें एज अ यूनिट, तो हम राइटिंग को भी phrase कह सकते हैं।
और इसी तरह अ लेटर है आपके पास एक और यूनिट। अ लेटर को अगर हम एज अ यूनिट लिख दें तो वो भी एज अ phrase कंसिडर हो सकता है। तो एक चीज़ वाज़ेह हो गया कि सब clause में सब्जेक्ट का होना बहुत लाज़मी है। और जबकि phrase की तरफ जब हम आ जाएं तो phrase में कोई सब्जेक्ट नहीं होता है। अगर आप कहते हो कि आई आई यहाँ पे सेंटेंस में यूज़ नहीं हुआ है, ठीक है, अलहदा यूनिट होता है। राइटिंग यहाँ पे phrase में अलहदा यूनिट होता है, सेंटेंस में इस्तेमाल नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि clause में सेंटेंस होता है, जुमला होता है, जबकि phrase में कोई प्रॉपर जुमला नहीं है, बस छोटे छोटे पार्ट्स हैं या यूनिट्स होते हैं। तो फर्दर फ़र्क जो है वो नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा इंशाल्लाह।